यूनिवर्सिटी को खास बनाती है यूनिवर्सिटी के founder professor doctor Kamal Ghanshala ji की सोच, उनका विजन, हर हालात में आगे बढ़ने की क्षमता और दूसरों के दुख दर्द को बांटने का स्वभाव। यूनिवर्सिटी के पास D S T department of science and technology का इंक्यूबेशन सेंटर है। बच्चे पढ़ाई के दौरान ही आइडिया लेकर आते हैं, यूनिवर्सिटी उनको सीड मनी देती है। ईयर दो हज़ार बाईस में अमेज़ॉन ने ग्राफिक एरा के चौदह बच्चों को चौवालीस पॉइंट एक चार लाख के पैकेज पर प्लेसमेंट दिया है, जिसमें से तीन बच्चे भीमताल कैंपस के हैं। Hi my dear all, I hope आप सभी अच्छे होंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, बच्चों की खुशियों में शरीक होइए। हो सकता है कल आपके बच्चे भी इसी खुशी का पात्र बने। आज जब Graphic Era Hill University Bhimtal campus अपने अचीवमेंट्स के लिए फिर से न्यूज़ में आया, तो मुझे कुछ ही महीने पहले का वो इंसिडेंट याद आ गया जब एक गवर्नमेंट स्कूल की हेड मिस्ट्रेस ने मुझे बताया कि वो हर सैटरडे को अपने ग्रेड फोर्थ और ग्रेड फिफ्थ के स्टूडेंट्स को कंप्यूटर क्लासेस के लिए Graphic Era Hill University Bhimtal campus भेजती हैं। और उसके कुछ ही दिनों बाद मुझे न्यूज़पेपर की एक कटिंग में पढ़ने को मिला कि ग्राफिक एरा ने भीमताल ब्लॉक के पांच गांव को एडॉप्ट किया है। फिर मैं अपने आप को रोक नहीं पाई और इस तरह से कैंपस से मेरा एक अटूट रिश्ता बना। कल ही की बात है, एक महिला की खुशी देखते ही बनती थी जब उसने मुझे बताया कि ग्राफिक एरा द्वारा बताए कुनाब जल, जो कि एक जैविक उर्वरक है, उसके उपयोग के परिणाम उनकी फसल में देखने को मिल रहे हैं। मैंने पाया कि दूसरों को खुशी देना ग्राफिक एरा के करिकुलम में इंक्लूडेड है। ये सभी इंसिडेंट्स मेरे लिए अमेजिंग थे। काश बाकी इंस्टीट्यूट भी शिक्षा को मात्र व्यवसाय न बनाकर उसका सही उपयोग कर पाते। यूनिवर्सिटी को खास बनाती है यूनिवर्सिटी के founder professor doctor Kamal Ghanshala ji की सोच, उनका विजन, हर हालात में आगे बढ़ने की क्षमता और दूसरों के दुख दर्द को बांटने का स्वभाव। नाइनटीन नाइंटी सिक्स में ग्राफिक एरा एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना के साथ ही ईयर नाइनटीन नाइंटी सेवन में Graphic Era Institute of Technology को मान्यता प्राप्त होती है और आज वही ग्राफिक एरा हिल यूनिवर्सिटी है, जिसके अपने तीन कैंपस देहरादून, भीमताल और हल्द्वानी में हजारों बच्चों के भविष्य को संवार रहे हैं। यूनिवर्सिटी पहाड़ के बच्चों को अफोर्डेबल कॉस्ट पर होलिस्टिक प्रोफेशनल एजुकेशन provide करती है। ग्राफिक एरा हिल यूनिवर्सिटी आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है। ये देश के टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटीज़ में से एक है।
यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को industry centric skills, ethics, unbiased knowledge देकर ग्लोबल इकोनॉमी से जोड़ने के साथ साथ इस तरह से ट्रेन करती है कि स्टूडेंट सोशल सर्विस के कंसेप्ट को इम्बाइब करते हैं और इस प्रकार से यूनिवर्सिटी सोशली रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स को तैयार करती है। इसके साथ ही यूनिवर्सिटी के फाउंडर का कहना है कि हमारा उद्देश्य है कि हमारे बच्चे जॉब सर्चर ही ना बने बल्कि जॉब क्रिएटर भी बने। तो इसके लिए ऐसे बच्चे भी तैयार किए जाते हैं जो पढ़ाई के दौरान ही अपनी कंपनी इंक्यूबेट कर देते हैं। यूनिवर्सिटी के पास D S T department of science and technology का इंक्यूबेशन सेंटर है। बच्चे पढ़ाई के दौरान ही आइडिया लेकर आते हैं। यूनिवर्सिटी उनको सीड मनी देती है, काम करने के लिए जगह देती है, कंप्यूटर देती है और साथ में एक्सपर्ट्स भी प्रोवाइड करती है। और इस तरह से स्टूडेंट्स अपने लिए रोजगार क्रिएट करते हैं और साथ में लोगों को भी रोजगार देते हैं। आप ही के एलुमनाई ने इसी स्टार्टअप सेंटर में दुनिया की सबसे छोटी ई सी जी मशीन को ईजाद किया और प्रोडक्शन के लिए फाइनेंसर ना मिलने की स्थिति में यूनिवर्सिटी ने उसे फाइनेंशियल सपोर्ट दिया। यही सब बातें ग्राफिक एरा हिल यूनिवर्सिटी को खास बनाती हैं। अब बात करते हैं ग्राफिक एरा हिल यूनिवर्सिटी किस तरह से अपनी शिक्षा को उद्योग जगत से जोड़कर स्टूडेंट्स की ज़िंदगी में रंग भरती है। सही दिशा दिखाने के साथ यहाँ ये भी बताया जाता है कि प्रतिस्पर्धा की दौड़ में आगे निकलने के लिए क्या ज़रूरी है। ईयर दो हज़ार बाईस में अमेज़ॉन ने ग्राफिक एरा के चौदह बच्चों को चौवालीस पॉइंट एक चार लाख के पैकेज पर प्लेसमेंट दिया है, जिसमें से तीन बच्चे भीमताल कैंपस के हैं, हिमांशु भट्ट, प्रांजल पांडे और गौतम जोशी। इसके अलावा आयुष कापड़ी को ए एम डी कंपनी में छब्बीस लाख का पैकेज मिला है। तनुज मेहता को सैमसंग में बीस लाख का पैकेज मिला है। एक बच्चे को गूगल में और काफ़ी बच्चों को एडोबी में प्लेसमेंट मिला है। साथ ही देहरादून की एक छात्रा को माइक्रोसॉफ्ट में पचास लाख के पैकेज पर प्लेसमेंट मिला है। उत्तराखंड का बच्चा फोकस्ड है, हार्ड वर्किंग है, टैलेंटेड है। उसने अपने लिमिटेड सोर्सेज में सिविल सर्विसेज में, एकेडमिक्स में, साइंस के फील्ड में, डिफेंस में, स्पोर्ट्स में अपनी काबिलियत का सबूत दिया है। आज उसको ज़रूरत है तो सही गाइडेंस की। इस कामयाबी के लिए स्टूडेंट्स, फैकल्टी, निदेशक और पूरा स्टाफ बधाई के पात्र हैं।
इस वीडियो को बनाते हुए वो खुशी मिल रही है कि बयां नहीं कर सकती हूँ। एक क्षण को तो लगता है कि Uttarakhand is progressing, but a lot needs to be done. Hoping for a prosperous Uttarakhand. फिर मिलती हूँ एक नई सोच, नई खोज के साथ आपके अपने ही YouTube channel Manjusha an influencer में। Stay blessed, stay positive.